आपको करनाटक का हिजाब विवाद याद होगा जब कई मुस्लिम संगठनों और लिब्रल गैंग के लोगों ने स्कूल युनिफॉर्म के मुद्दे को धर्म से जोड़कर एक नया बवाल खड़ा कर दिया था हैरानी तो तब हुई जब तालिबान और मुस्लिम देशों के सबसे बड़े संगठन OIC ने भी भारत को नसीहत देनी शुरू कर दी थी इन सभी ने बड़ी ही चालाकी से अंतर राश्ट्रियस तर पर भारत की छवी खराब करने की कोशिश की लेकिन भारत को नसीहत देने वाले OIC के 57 मुस्लिम देश आज ये खबर देखकर खून के आसू रोएंगे मजे की बात तो देखिए कि जिस हिजाब को लेकर भारत को घेरा गया था अब वही हिजाब इन 57 मुस्लिम देशों के गले की फास बनता जा रहा है आपको बता दे कि OIC के सदस्य देश इरान में कुछ ऐसा चल रहा है जिससे दुनिया अंजान है इरान में पिछले कुछ समय से प्रदर्शन चल रहे हैं ये प्रदर्शन इरान की महिलाएं कर रही है इरान की महिलाएं हिजाब के खिलाफ सडकों पर उतराई हैं इन महिलाओं को हिजाब से आजजादी चाहिए जानकारी देदे की इरान की महिलाएं उस कानून का विरोध कर रही हैं जिसके तहट उन्हें हर हाल में सारवजनिक जगों पर अपने बालों को ढखकर रखना अनिवार रहे इस कानून के विरोध में इरान की युवा महिलाएं सोशल मीडिया पर बिना हिजाब के खुले बालों के साथ वीडियो पोस्ट कर रही है इन महिलाओं को अब पुर्शो का भी समर्थन मिल रहा है इरान से कई वीडियो सामने आ रहे हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि इरान की महिलाएं अपने देश के कट्टर राश्ट्रपती के खिलाफ प्रदर्शन कर रही हैं हैरानी की बात देखिए कि इरान में इतना बड़ा प्रदर्शन चल रहा है लेकिन सभी मुस्लिम देश खामोश हैं करनाटक के मुद्दे पर दिल्चस्पी दिखा रहे ये देश अब इरान के मुद्दे पर बात ही नहीं करना चाहते